कैसा लग रहा है बहुत टाइम के बाद घास लाने पर। ए, मम्मी को देख के कुछ हो गए पापा। ये तो तो चाचा जी ने रिटायर होने के बाद ये चीज़ सोचा है कि हमारे पहाड़ों में भी सेब हो सकते हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार, क्या हालचाल। मैं हूं प्रमोद रावत और आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में एक नए शानदार ब्लॉग के साथ। दोस्तों आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है रोहित लोगों के घर से और यहाँ पर मैं अभी आड़ू का आनंद ले रहा हूँ। वैसे आड़ू अच्छी तरह से पके नहीं हैं लेकिन खाने लायक हो चुके हैं। तो मैं आड़ू खा रहा था तो मैंने सोचा आड़ू खाते ही आज के व्लॉग की शुरुआत की जाए। आहा, दांत टूटने का खतरा भी है अभी। और यहाँ पर देखिए आड़ू के पेड़ के मालिक नल्ला जी पेड़ पे चढ़े हुए हैं और उन्हीं से पूछ लेते हैं आड़ू कैसे हो रहे हैं भाई।
सही है ना?
सही से नहीं होना, ख़राब तो नहीं होना? तो रोहित भाई बोल रहे हैं सही हो रहे हैं, लेकिन मैं आपको सच्चाई बता देता हूँ अभी उतने अच्छे नहीं हो रहे हैं। रोज़ वो वीडियो में बोलने के लिए ऐसे ही बोल रहा है कि अच्छे हो रहे हैं, क्योंकि उसको उसके अलावा कुछ बोलना ही नहीं आता है। बस अच्छा हो रहा है, अच्छा हो रहा, सही है, सही है, <laughs> बस ऐसे ही बोलता रहता है। लेकिन अभी इसको पकने में पंद्रह दिन कम से कम लगने वाले हैं। तो गाइज़ अभी आड़ू खाने के बाद अब हम जा रहे हैं आपको अपने गांव की सेबों की बागवानी दिखाने के लिए। हम मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मेरे साथ हमारे कैमरामैन गणेश भाई भी पहुंच चुके हैं। और आपने कश्मीरी सेब सुना होगा, हिमाचली सेब सुने होंगे और उत्तराखंड में जैसे जोशीमठ हो गए और कई तमाम जैसे उत्तरकाशी में बहुत ज़्यादा सेब होते हैं, मसूरी में होते हैं, तो ऐसे आपने सुना होगा। लेकिन रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में आपने बहुत कम सुना होगा कि सेब होते हैं, सेबों की बागवानी लोग करते हैं। तो वही दिखाने के लिए आज मैं जा रहा हूँ क्योंकि हमारे गांव में भी एक सेबों की बागवानी है। तो अभी हम आ चुके हैं अंकी भाई लोगों के घर पे, क्योंकि जो सेबों की बागवानी है वो इन्हीं की है और वो मेरे पीछे यहाँ पर बैठे हुए हैं, थोड़ा पढ़ाई शायद कर रहे हैं। तो इनको हम ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे, बल्कि जो सेबों के बारे में जानकारी देंगे वो हमारे चाचा जी इनके पिताश्री देंगे। तो चलो उनकी ढूंढ करते हैं, वो शायद यहाँ नीचे घर ही पे होंगे, तो देखते हैं वो कहाँ हैं। तो अभी चाचा जी से मिलने से पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं चाचा जी की फ़ोटोज़ आपको नज़र आ रही होगी। तो चाचा जी एक्स आर्मी मैन हैं और इन्हीं के बगल में जो छोटा आपको यहाँ पर नन्ना मुन्ना बच्चा नज़र आ रहा है, तो यही हमारा अंकी भाई है जो कि यहाँ पर पढ़ाई कर रहा है। और यहाँ पर गणेश को भेज दिया मैंने अभी चाचा जी को बोलने के लिए। और तब तक आप सामने जो नज़ारे हैं, खूबसूरत नज़ारे जो चाचा लोगों के घर से नज़र आते हैं, आप उनका आनंद लीजिए।
तो गाइज़ हमारे साथ अभी चाचा जी आ चुके हैं और अभी जब मैं अंकी भाई के साथ ऊपर बैठा था तो मैंने उस टाइम फ़ोटो दिखाई थी चाचा जी की कि चाचा जी हैं एक्स आर्मी मैन। तो चाचा जी ने रिटायर होने के बाद ये चीज़ सोचा है कि हमारे पहाड़ों में भी सेब हो सकते हैं, इन्होंने ट्राई करने की सोची होगी और सेब यहाँ पर हो गए हैं। तो चाचा जी से मैं जानना चाहूँगा, चाचा जी ने ये सेब कब लगाए थे और क्या सोच के लगाए थे?
2014 में मैं इन पौधों को लाया था और तीसरे साल में इन्होंने मैंने वो फल देना शुरू कर दिया था।
अच्छा, मतलब आपने बागवानी आमदनी के लिए बनाई थी या बस ट्राई किया था?
मैंने मैंने ट्राई किया था, ऐसे यहाँ होते नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पर फ़र्स्ट क्लास हो रहे हैं।
अच्छा।
अब इनमें केवल दवाई की ज़रूरत है, दवाई दवाई मैंने कुछ नहीं डाली, दवा बिना दवाई के अभी चल रहे हैं।
अच्छा, मतलब बिना दवाई के भी ठीक ठाक। हाँ,
दो तीन पेड़ सूख भी गए, लेकिन दवाई नहीं होने के कारण अब दवा हाँ हाँ अभी अभी दवाई का बंदोबस्त करूँगा मैं उद्यान विभाग से या किसी विभाग से कहीं।
दवाई और खाद खाद का थोड़ा हो सकता है क्योंकि हाँ।
अभी
अच्छा, तो चाचा जी ने बताया कि अभी चाचा जी ने जस्ट ट्राई के लिए लगाया था कि हमारे पहाड़ों में ये हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है। तो चाचा जी ने सिर्फ सोचा नहीं बल्कि करके दिखाया है और काफ़ी बड़ी बागवानी चाचा जी की है जो कि आगे वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो चाचा जी के लगभग कितने पेड़ होंगे?
पच्चीस पेड़ थे आज, इसमें से दो तीन सूख गए, अभी रह गए बी, बी, हाँ बीस बीस पेड़ हैं अभी,
हाँ, मतलब बीस बीस से ऊपर ही है। तो आप सोच सकते हैं बीस से ऊपर चाचा जी ने यहाँ पर पेड़ लगाए हैं और बिना दवाई के, बिना मतलब कुछ भी खर्चा नहीं किया है, बस पेड़ लाए थे लगाए और थोड़ा जो अपनी मेहनत होगी वो मेहनत तो करनी ही पड़ती है किसी भी काम करने के लिए।
कोई बिना दवाई के, कोई दवाई।
अगर आप खाना खाते हैं तो उसको भी मुंह में रखने के लिए मेहनत तो करनी ही पड़ती है। तो चलो चाचा जी ने जानकारी आपको दे दी है। 2014 में चाचा जी इनको लेके आए थे और मात्र दो तीन साल में ही इन्होंने फल देना शुरू कर दिया था। तो अब चाचा जी के साथ हम चलते हैं खेत में और देखते हैं किस प्रकार के सेब यहाँ पर हो रखे हैं और कौन कौन सी वैरायटी चाचा जी के बागवानी में है। तो अभी हम आ चुके हैं पहले पेड़ के पास जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चाचा जी थोड़ा बताएंगे कौन सी ये वैरायटी है।
ये
हाँ,
ये है गोल्डन गोल्डन सेब बोलते हैं जिसे।
अच्छा, गोल्डन सेब। तो जो ये वैरायटी है और गोल्डन सेब, तो इसकी खासियत यह है कि ये साइज़ में छोटा होता है लेकिन बड़ा रसीला होता है।
ये छोटा होता है लेकिन बहुत मीठा होता है,
अभी खा के भी हम बाद में इसको बताएंगे, जब सबसे मैं आपको बता देता हूँ।
क्योंकि मैंने ये मैंने कश्मीर में देखा था, ये कश्मीर में जो है इस सेब को बेचते नहीं वो लोग, ये केवल अपने मेहमान लोग रिश्तेदारों को देते हैं इस वाले सेब को।
हाँ,
कश्मीर में मैंने पूछा था उनको, तो इस सेब को वो अपने रिश्तेदार उनको देते थे।
अच्छा, खाने के लिए। हाँ हाँ हाँ।
ये इसका नाम है गोल्डन सेब, ये बिक्री के लिए नहीं आता है,
तो चाचा जी आर्मी में रहे हैं तो चाचा जी को जम्मू कश्मीर के बारे में काफ़ी जानकारी है, तो बता रहे हैं ये वाला सेब वो अपने रिश्तेदारों के लिए देते हैं, बेचते नहीं हैं। तो ये गोल्डन सेब हो गया। तो देखिए हाँ, मीठा ज़्यादा काफ़ी होता है।
छोटा मीठा ज़्यादा होता है ये।
तो आप देख सकते हैं गुच्छों गुच्छों में यहाँ पर सेब लगे हुए हैं। और आज तक चाचा आपने कभी ये सेब बेचे हैं?
ना ना हमें बेचने हैं, हम जो भी आता है उसको दे देते हैं।
तो चाचा जी बोल रहे हैं कि ये सेब बेचते नहीं हैं। और क्यों नहीं बेचते हैं? क्योंकि ऐसे ऐसे छोटे बच्चे हमारे गांव में हैं जो कि दिन भर सेब खाते रहते हैं, ठस ठस करके भी और मांग करके भी। तो एक दिन में कितना सेब खाता है ये बता दे।
पंद्रह।
पंद्रह। <laughs> तो आप सोचे लगभग दस पंद्रह सेब अगर एक आदमी खाएगा तो ऐसे गांव में जो छोटे छोटे बच्चे हैं तो चाचा लोग ऐसे ही बांट लेते हैं सभी लोगों को, इसीलिए बेचने के लिए बचते ही नहीं है।
कितनी बार आता है?
तो चलो अभी एक पेड़ आपको दिखा दिया है, तो अब आगे चलते हैं, आ जाओ।
और ये वाला आप देख सकते हैं, ये वाला साइज़ में बड़ा है। तो चाचा जी कौन सा?
ये महाराजा महाराजा।
तो ये बोल रहे हैं नाम में ही महाराजा है, तो नाम भी इसीलिए रखा होगा क्योंकि साइज़ देखिए आप काफ़ी ज़्यादा इसका बड़ा है, देखिए।
ये तो अभी बहुत खट्टे होते हैं, लेकिन ये अक्टूबर तक अगर रह गए तो बहुत बड़े होते हैं और तब होते हैं ये बहुत मीठे होते हैं बाद में।
हाँ हाँ।
लेकिन अभी खट्टे हैं ये,
तो चाचा जी बता रहे हैं कि इनका साइज़ तो ज़रूर अभी बड़ा है, लेकिन खाने में इनका टेस्ट जो है वो थोड़ा खट्टापन होता है।
खट्टा है अभी।
इनको अभी और बड़ा होना है। और कब तक बोला? अक्टूबर नवंबर।
ये अक्टूबर अक्टूबर तक।
अक्टूबर नवंबर तक अगर जंगली जानवर हो गए और जो पक्षी हैं अगर वो छोड़ेंगे तो अच्छे खासे ये हो जाएंगे।
चिड़िया चिड़िया तोता तोता आते हैं।
अगर रहेंगे तो मैं ज़रूर आप लोगों को इसके बारे में बाद में बताऊंगा कितने बड़े ये होते हैं। तो अभी मैं आपको सेब की बागवानी ही दिखा रहा हूँ, लेकिन सेब की बागवानी के बीच में यहाँ पर अनार के पेड़ भी हैं और यहाँ पर देखिए अनार भी लग रहे हैं।
अभी ये लग रहे हैं।
तो मतलब सिर्फ सेब की बागवानी नहीं बोल सकते इसको, इसमें हर प्रकार के फल आपको देखने को मिलेंगे, जैसे अनार हो गए और आड़ू उड़ू जो तो पहाड़ में होता है वो तो होता ही है, खुमानी हो गया।
खुमानी।
और एक क्वालिटी आप देख सकते हैं, ये है सेबों की, जो कि चाचा जी के हाथ में आपको नज़र आ रही होगी। और गुच्छे देखिए ना कितने मस्त लग रहे हैं ये, ये सेम उस उसी के जैसे है ना जैसे गोल्डन सेब होता है।
नहीं उससे थोड़ा दूसरा वो गोल है, ये लंब
अच्छा, थोड़ा लंबाई में थोड़ा है वो है, तो मतलब चेंज है, लेकिन नाम आपको कुछ याद आ रहा है इसका?
हाँ इसका नाम मैं अभी भूल गया।
लेकिन याद आएगा आगे तो बता देंगे आपको।
हाँ हाँ
और जो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पेड़ खाली खाली नज़र आ रहा होगा, क्योंकि ये जो सेब है ये सबसे जल्दी पक जाता है। तो चाचा जी इसका नाम क्या है?
इसका नाम है डिलीशियस।
अच्छा, डिलीशियस।
जो बाज़ारों में बात बड़े बड़े नहीं होते पैकेटों में।
बड़े बड़े सेब, हाँ, मतलब सबसे महंगा जो बिकता है, हाँ सबसे अच्छा क्वालिटी का जो सेब होता है वो यहाँ पर डिलीशियस है।
ये हमने सबसे महंगा अच्छा है, सबसे अच्छा क्वालिटी है ये। ये ये कोई कोई बचा है, बाकी हमने खा लिए।
और चाचा लोगों ने खा लिया और कुछ पक्षियों ने खाया होगा, उन्हीं से बचाने के लिए आप देख सकते हैं उसको ढका रखा है।
बाद में कितने बड़े और
पेड़ पे तो अभी हम नहीं जा पाएंगे, लेकिन आप देख सकते हैं इस पे अच्छी खासी जाली लगा रखी है और इसके अंदर देखिए कितना बड़ा सेब है। तो आप देख सकते हैं एक और पेड़ के पास हम आ चुके हैं और ये, ये वही वाला सेब है जो कुछ टाइम पहले बताया था और इसका नाम हमें याद नहीं आ रहा था।
इसके बहुत ज़्यादा पौधे हैं इसके।
क्या है इसका नाम अभी बोला आप याद आ गया।
हाँ सुनहरी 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 सी इसका सुनहरी है नाम।
अच्छा, सुनहरी सेब, हाँ, तो ये वाला वाला है सुनहरी सेब। तो आप देख सकते हैं सुनहरी इसका है, तो काफ़ी सुंदर भी सुंदर भी ये लग रहा है।
लाल कम होता है लेकिन सुनहरा लगता है क्या।
हाँ, हरा हरा है देखिए।
हाँ
और सेब का जो है वो जूस भी आप बना सकते हो इन सुनहरी के, मैंने बहुत सुना है जूस के बारे में इसके।
हमने बन जूस बना दिया हमने इसका।
अच्छा, चाचा लोगों ने भी बोल रहे हैं चाचा जी इसका इन्होंने भी जूस बनाया है और जूस बनाने वाले यहाँ ऊपर बैठे हैं नीतू भाई।
ये
<laughs> तो कभी पिलाएंगे तो तभी जाके हमको पता चलेगा कि कैसा जूस नीतू भाई बनाते हैं।
थोड़ा दिन पहले आता तो ये जो पेड़ थे वो भरे हुए थे, ये भी शायद डिलीशियस का होगा क्योंकि ये जल्दी हो जाता है। तो ये खाली हो गए और खाली करने वाले ये जैसे इंसान बहुत है हमारे गाँव में।
ये डिलीशियस का था इसमें अभी तक आया नहीं क्योंकि इसमें बीमारी लग गई।
अच्छा अच्छा सूख गया था बीच में ना था हाँ।
अभी दवाई दवाई नहीं किया मैंने इसका ये ऐसा हो रहा है इसमें
और ये भी डिलीशियस का था, लेकिन देखो बीमारियाँ लग जाती हैं।
इसमें बहुत जल्दी बीमारी लगी ना इसमें बहुत जल्दी बीमारी लगी।
हाँ तो काफ़ी क्या बोलते हैं उसको रख रखाव भी करना पड़ता है, लेकिन अभी उतनी ज़रूरत नहीं पड़ी थी। तो चाचा जी को मैं बोलूँगा कि कृषि विभाग हो गया, उद्यान विभाग से थोड़ा दवाई दवाई लेके आएँ, क्योंकि ऐसी चीज़ें हैं, एक बार हो गई ख़राब तो उसके बाद काफ़ी दिक्कत होगी फिर से नए पौधे बड़े करने पर।
उद्यान
तो गाइज़ सेबों की वैरायटी मैंने आपको दिखा दी है और पेड़ चाचा जी ने आपको पहले ही बता दिए थे, बाईस से ऊपर पेड़ हैं हैं?
ये यख भी संजय यख यख
और चाचा बोल रहे हैं यहाँ पीछे भी हैं, लेकिन वही होंगे जो वैरायटी चाचा ने अभी तक हमको बताई है।
सुनहरी
तो लास्ट में बारी है, थोड़ा हम टेस्ट करके आप लोगों को बताएँ कि कैसे सेब हो रहे हैं।
सब सुनहरी
महाराजा तो खट्टा था और जो सुनहरी मैं बोला था ना, बहुत सुंदर दिखने में भी है, तो खा के देखते हैं कितना सुंदर है।
बहुत मीठा है ये। मीठ मीठा भी बहुत है ये।
और चाचा बोल रहे मिठाई बहुत है तो निकाल के देखता हूँ मैं एक। ये तो टेस्ट करके आप लोगों को बता ही देते हैं। तो मैं इसके रसीले की बात ही क्या करूँ, जैसे मुंह में मैंने रखा ना, पूरा मुंह रस से मेरा भर गया था, तो इसीलिए शायद इसका ज़्यादा जूस बनाया जाता होगा। चाचा जी का बहुत बहुत धन्यवाद, जो चाचा जी ने अपना कीमती टाइम हमको दिया है इन चीज़ों को बताने के लिए। तो अभी खाना खाने का टाइम हो गया है, तो खाना खाओ आप।
खाना खा के हो रे।
और नितु भाई यहाँ पर बड़े शांत तरीके से बैठे हुए हैं। जूस कब पिलाओगे बताओ?
जब आपको आइए कल।
हैं? हैं?
बहुत
अच्छा वो तो ये हिंदी में कल बोल रहे थे शायद। <laughs> तो हमारी हिंदी वीक है, तो कल या परसों जब भी होगा जूस पीने आएंगे, आप लोगों को भी बताएंगे जूस कैसा हो रहा है। तो फिलहाल से इसको खाते हैं। और हमारे घर से भी बहुत आवाज़ें आ रही हैं कि खाना खाने आओ, खाना खाने आओ। और मेरे वीडियो बनाते बनाते इसने कम से कम कितने खाए आज? हम्म, कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हैं गणेश ने आज भी कम से कम दस खा लिए हैं, तो पता नहीं खाता कैसा है। और चाचा लोग भी इसको कुछ नहीं बोलते हैं। तो गाइस घर पे आ चुका हूँ, खाना बन के बिल्कुल रेडी है। और खाने में आज दाल बनी है, मिक्स दाल, उसके साथ एक छोटी सी कतरी दे रखी है आम की। तो चलो खाना खाते हैं और फिर मिलते हैं आपको खाना खाने के बाद। तो गाइस अभी शाम के पाँच बज रहे हैं और अपने खेतों से होते हुए मैं अभी जा रहा हूँ रोड की साइड, क्योंकि आज मम्मी की हो रही है घर वापसी देहरादून से। तो अभी मम्मी आधे रास्ते में है, तो मम्मी ने मुझे बोला है कि जहाँ पर नीचे रोड है तो वहाँ पर पहुँच जा। तो काफ़ी जल्दी जल्दी भागे भागे मैं भी जा रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी खुश हूँ आज मम्मी काफ़ी टाइम के बाद घर आ रही है। लेकिन दोस्तों मम्मी ने ऐसी हालत कर दी थी ना मेरी आज सुबह से। तो मम्मी का जो फ़ोन है ना, मैंने बारह बजे लगाया था, उसके बाद नेटवर्क प्रॉब्लम, मतलब लग ही नहीं रहा था, उसके बाद स्विच ऑफ। तो मन में घबराहट और इतना ज़्यादा अजीब जैसा हो रहा था ना, आप विश्वास नहीं मानोगे, मैंने 200 से 250 बार मम्मी को कॉल किया है और बार बार switch off switch off switch off. तो आप लोग जानते ही हैं पहाड़ों में आजकल सफ़र करना कितना ख़तरनाक है। तो थोड़ा सांस में सांस तब आई जब मम्मी ने खुद मुझे कॉल किया। तो गाइज़ मम्मी पहुंच चुकी है। हेलो निकन आज
हेलो हाय।
कैसा रहा तब देहरादून का सफ़र?
अच्छा
अच्छा, लेकिन घर आते आते तो उन्हें हालत ख़राब करवा दी थी हमारी, है मम्मी? <laughs> तो चलो क्या सीन हुआ था वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और घर जाते जाते आधे रास्ते में हमको कौन मिला है, दीदी मिली है। तो कैसा लग रहा है बहुत टाइम के बाद घास लाने पर? <laughs>
लग रहा है चलो
अच्छा लग <laughs> अच्छा तो नहीं लग रहा होगा, सच्ची बात।
ये तो या मैं फ़ोन करे
<laughs> तो मम्मी को मार दी पल बचाक।
आ खंजा हाँ ये हाथ पर तो दुख होते
तो मम्मी को पहचान नहीं रहा यार, मम्मी से नाराज हो गया है।
सर मैं हाथ तो ए
ओ, ओ, मम्मी डर रही है अपनी भैंस को देख के।
ये सारा पाँच पाँच तारीख के भैंस और बनो बाटी मानी
और यहाँ देखिए पापा की खुशी देखिए, हे मम्मी को देख के खुश हो गए पापा।
फ़ोन पर भी लेगी फ़ोन पर भी लेगी
हाँ और क्या, सही बात, धर्म पत्नी पहुंच गई बोलो नहीं कर।
अरे मत
अरे बोटो को कन्या आया ही नहीं। तो बोटो देखो मम्मी को देख के कैसे कर रहा है, कख छे जाइए भला। अरे नहीं कन्या, तो बोटो की एक नज़र देखिए मम्मी पे है। तो चलिए मम्मी अब इसको बिस्किट विस्किट खिलाएगी, जो खिलाएगी वो बात की बात है।
बोला नहीं
फिलहाल अभी मैं चाय बनाता हूँ और आज की जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है, तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। व्लॉग थोड़ा भी अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही शानदार वीडियो सीधे पहाड़ से मैं आप लोगों के लिए लाता ही रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय भारत, बाय बाय।